नमस्कार लीडर, मैं आपको अब बताऊंगा कि CRU के वैलेट से दूसरे CRU वैलेट में फ़ंड को कैसे ट्रांसफ़र किया जाता है। बहुत ही आसान प्रक्रिया है। सबसे पहले आप W W dot Skyview invest group dot com website से लॉगिन होंगे। लॉगिन होने के बाद कुछ इस तरीके से ऑप्शन दिखाई देगा, लेकिन ये स्विग का पोर्टल है, सेम इसी तरीके से CRU का भी होता है। जैसा इसका डैशबोर्ड है सेम CRU का भी डैशबोर्ड ऐसा ही होता है। उसके लिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे, दे रहा है, देख सकते हैं इसको CRU, यहाँ पे इसको क्लिक कर देंगे। जब CRU के ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो ऑलरेडी CRU का डैशबोर्ड आपको खुल जाएगा। अब CRU को दिखेगा। मेरे को देखिए वैलेट को CRU से ट्रांसफ़र करना है। वैलेट यहाँ ऑप्शन दिखाई दे रहा है। वैलेट से जब वैलेट को मैं यहाँ पे क्लिक किया हूँ तो वैलेट में लेफ्ट साइड में मेरे को एक ऑप्शन दिखा रहा है। यहाँ पे देखिए जैसे add fund, invoice, withdrawal fund, transfer fund. तो हमको Transfer Fund करना है क्योंकि फंड को ट्रांसफ़र करना है, इसलिए हम Transfer Fund में क्लिक करेंगे। जैसे Transfer Fund में क्लिक करेंगे इस तरीके से कुछ ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए difference user of the account, current account, मतलब दूसरे सेम CRU अकाउंट में देना है तो इसलिए इस ऑप्शन में कहेंगे। अगर किसी को खुद के वैलेट में अगर लेना है transfer to wallet in the different account, तो इसमें आप ले, ले पाएंगे। लेकिन हम इसी CRU के वैलेट से दूसरे CRU के वैलेट में देना चाहते हैं, इसलिए यहाँ पे CRU के वैलेट पे उनका लिख देंगे। तो मैं यहाँ पे जैसे टाइप करूँगा ऑलरेडी उनका नाम दिख जाएगा। जैसे अशोक जी का मैं ट्रांसफ़र कर रहा हूँ तो अशोक चौहान इसमें आ गया है, अशोक कुमार। तो यहाँ पे मैं अभी फ़िलहाल में इनको 200 यूनिट ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। 200 यूनिट का मतलब 200 डॉलर, 200 डॉलर अगर हम ट्रांसफ़र करेंगे तो ऐसा ऑप्शन दिखाएगा और इसको फिर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो ऑलरेडी मेल पे चला जाएगा। यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे देगा, इसमें ऑप्शन में देख लीजिए कंफर्मेशन कोड। तो जब मेल में जाएगा तो मेल से ओटीपी को इसमें क्लिक कॉपी करके इसमें डालना होता है। तो वेट करेंगे, जब मेल आ जाएगा या तो फिर आप मेल में चेक कर लेंगे। कभी-कभी क्या होता है मेल में अगर नेटवर्क अच्छा नहीं है तो मेल में हो सकता है कि लेट से आपको नोटिफिकेशन आए, तो इसलिए कभी-कभी यहाँ जा कर के आप इस तरीके से आए तो यहाँ पे इस तरीके से इसको नीचे स्लाइड करेंगे तो ये रिफ़्रेश हो जाता है। देख लीजिए रिफ़्रेश हो गया तो यहाँ पे कोड आ गया। तो कोड कभी-कभी लेट भी हो सक हो जाता है, कभी वैसा हो सकता है। तो यहाँ से कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद फिर यहाँ इस ऑप्शन पे जा कर के यहाँ पे उसको पेस्ट कर देंगे। जैसे पेस्ट करेंगे आपका फंड ट्रांसफ़र हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ का जो फंड था वो कट गया और यहाँ पे ट्रांसफ़र सक्सेसफुल कंप्लीटेड दिख रहा है। तो मतलब आसान से तरीका है ट्रांसफ़र करने का, किसी को भी आप दे सकते हैं, किसी को ले भी सकते हैं, कोई भी इसमें चार्ज नहीं लगता है। जैसे आपके पास फंड है, किसी को एक डॉलर भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं मिनिमम, अब मैक्सिमम आपके जितनी मर्जी है, आपके पास जितना वैलेट है उतना ट्रांसफ़र इसमें आसानी से कर सकते हैं। बहुत आसान प्रक्रिया है। इस प्रक्रिया के माध्यम से आप किसी को भी फंड तुरंत ट्रांसफ़र कर सकते हैं।
और उनका अगर न्यू मेंबर है तो उनका आईडी भी इसी फंड के माध्यम से टॉपअप कर सकते हैं। ये सारे फैसिलिटी फंड ट्रांसफ़र करने का बहुत ईजी प्रोसेस है। बहुत सारे कभी-कभी ऐसा रहता है कि ट्रांज-, ट्रांजैक्शन फीस या एडमिन चार्ज ऐसा कुछ कटता है, लेकिन ये, ये बहुत आसान प्रक्रिया है। इसमें किसी भी मेंबर को C R U to C R U transfer कर सकते हैं, स्विग टू CRU भी कर सकते हैं, CRU टू स्विग भी कर सकते हैं। बहुत आसान प्रक्रिया है। केवल आपको ट्रांसफ़र करते समय ओटीपी जाता है जो मेल में जाता है, बिल-, बिल्कुल सिक्योर होता है, क्योंकि मेल का पासवर्ड खास करके किसी को नहीं देना चाहिए। आपके पास मेल है तो मेल में आपके पास ओटीपी जाएगा जो रजिस्टर्ड मेल इसमें है, और वहाँ से आप आसानी से फंड को ट्रांसफ़र कर सकते हैं किन्हीं को। ओके, धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लग रहा, लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और हमारे चैनल टेक्निकल ध्रुव चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी मैं नया वीडियो डालूँ इसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। ओके, थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।